तो आइए शुरू करते हैं अपनी बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने आधा कप चना दाल ली है। अब यहाँ पे मैं आधा कप ही चावल लूँगी। अब इसे दो पानी में साफ़ अच्छे से धुल लूँगी दाल और चावल को अच्छे से। ये देखिए मैंने धुल लिया है। अब इसमें लगभग हम डेढ़ लीटर पानी डाल देंगे और इसे हम कम से कम छः से सात घंटा भीगने देंगे चावल और दाल को। आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं भीगने के लिए। तो उसमें क्या होगा, छः से सात घंटे में बहुत अच्छे चावल और दाल दोनों फूल के रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए हो चुके हैं सात से आठ घंटे। मैंने इसका ढक्कन हटाया है, ये अच्छे फूल गए हैं। तो इसे अब हम एक बार फिर धुल के छान लेंगे और उसके बाद ये दाल और चावल को लेके मैंने ग्राइंडिंग जार में शिफ्ट कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप दही, ये घर की ताज़ा दही है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक। अदरक को मैंने थोड़ा छोटा काट के ऐड किया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप ही पानी। जितना मैंने दही लिया है उतना ही पानी लिया है। एक छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे। फिर हम ऐड करेंगे इसमें बहुत ही थोड़ा सा वन फोर टीस्पून से भी कम हल्दी पाउडर। ज़्यादा हल्दी पाउडर एकदम ना यूज़ करें। और दो टेबलस्पून यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। अब इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे इन सबको, इसका अच्छा पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। फाइन इसको अच्छा पेस्ट बना लें इसका। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा ये पिस के रेडी हो गया है। अब इसे हम ढक के आठ घंटे के लिए रख देंगे या ओवरनाइट भी रख दें फर्मेंट होने के लिए। आठ घंटे कम से कम आप इसे रखें, उसमें ये अच्छा फर्मेंट हो जाता है, फूल जाएगा ये। तो ये देखिए आठ घंटे बाद ये कैसे अच्छा फूल गया है। ये देखिए बहुत ही अच्छा मिश्रण बनके रेडी हुआ है। अब एक कढ़ाई में मैंने दो लीटर पानी रख दिया है गर्म होने के लिए, उसके अंदर एक स्टैंड रख दिया है और इसको हम ढक देंगे और भाप बनने देंगे। तो ये बेसिकली मैं स्टीमर तैयार कर रही हूँ। और एक ये देखिए मैंने बर्तन लिया है और इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। फिर यहाँ पे मैंने एक टीस्पून eno का, ये देखिए एक सैशे था तो एक टीस्पून यहाँ पे मैंने eno का यूज़ किया है। उसके ऊपर एक टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
एक ही डायरेक्शन में, तो बहुत ही अच्छा ये फ्लफ़ी हो जाएगा। देखिए फूल गया है अच्छा। फिर हम इसे ग्रीस किए हुए बर्तन में पोर कर देंगे, टैप कर लेंगे और जो पानी की भाप बन रही थी ना उसमें हम इसको रख देंगे। फिर हम इसको ढक देंगे और हाई फ्लेम पे लगभग 15 से 20 मिनट लग जाता है इसे पकने में। हाई फ्लेम पे ही इसे पकने दें। बहुत ही अच्छा ये पक के रेडी हो जाएगा। 20 मिनट में, कभी-कभी 25 मिनट भी लग जाते हैं क्योंकि ये दाल है। तो आप एक बार चेक कर लें। तो ये देखिए 20 मिनट के बाद मैंने चेक किया है तो बहुत ही अच्छी पक गई है। तो इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे निकालेंगे। तो साइड से इसे स्क्रेप कर लें, एक प्लेट रखें ऊपर से और फिर टैप करेंगे। बहुत ही ईज़िली ये निकल जाता है। तो ये देखिए हमारा दाल और चावल का कितना टेस्टी ढोकला बनके रेडी हुआ है। बहुत ही ये हेल्दी है ना। तो इसको हम तड़का लगाएंगे। तो गैस पे मैंने तड़का पैन रख दिया है, उसमें दो टेबल स्पून oil रख दिया है गर्म होने के लिए। एक छोटा चम्मच सरसों के दाने इसमें ऐड करेंगे। वन फोर टी स्पून हींग ऐड करेंगे। तड़कने देंगे इसे अच्छे से। फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ी सी करी पत्ते भी ऐड कर देंगे, उससे ये तड़का और अच्छा लगेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च बीच से स्लिट करके ऐड की है और करी पत्ता भी ऐड कर दिया। फिर हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और मैं आपको दिखाऊंगी कि ढोकला अंदर से कितना अच्छा और फ्लफ़ी बना है। तो ये तड़का हमें लेके ढोकले पे स्प्रेड करके डालना है। ये देखिए मैंने इसे कट किया है, कितना ये स्पॉन्जी बना है। आपको इसका स्पॉन्ज देख के समझ में आ रहा होगा। और जालियाँ इसकी देखिए एकदम परफेक्ट जालियाँ आई हैं। तो ये तड़का लेके हम स्प्रेड कर देंगे ढोकले के ऊपर। तो हमारा बहुत ही टेस्टी दाल और चावल का ढोकला बनके रेडी है। ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती के साथ गार्निश करें। अगर आपके पास ताज़ा नारियल हो तो वो भी ग्रेट करके गार्निश कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये ढोकला बना है।